Hello everyone, welcome back to the channel. तो आज वाले वीडियो लेक्चर में हम जनवरी 2020 में जितना भी species in news है उनको कवर करेंगे। सभी तो नहीं because बहुत ज़्यादा हैं, चार पांच का ट्राई करेंगे, but either way let's begin. पहला है salt water crocodile. All right, पहला चीज़ तो इसका फ़ोटो, तो ये सो रहा है, ये रहा इसका photo. This is salt water crocodile. IUCN status है लीस्ट कंसर्न और वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 में है, शेड्यूल 1 में, that is it. याद रखना है, nothing very difficult here. All right, दूसरा इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि ये मिलते किधर हैं, तो बहुत ज़्यादा जगह मिलते हैं, ब्रॉडेस्ट डिस्ट्रीब्यूशन है इनका। जितना भी हम मॉडर्न क्रोकोडाइल का बात करेंगे तो पहला तो ईस्टर्न कोस्ट ऑफ इंडिया में मिलेंगे, जो कि ओडिशा है, वेस्ट बंगाल है, तमिलनाडु है। पानी में रहते हैं तो कोस्टल एरियाज़ बन गए, और ईस्टर्न कोस्ट है तो definitely Odisha, West Bengal and Tamil Nadu आ गए। उसके बाद साउथ ईस्ट एशिया में भी मिलेंगे और नॉर्दर्न ऑस्ट्रेलिया में मिलेंगे, that is it. बस थोड़ा सा ब्रॉड सा आइडिया ही लेना है, अगर क्वेश्चन आ जाए कि सिर्फ इंडिया में ही मिलते हैं तो वो गलत हो जाएगा। साउथ ईस्ट एशिया में भी मिलते हैं और ऑस्ट्रेलिया में भी मिलते हैं और इंडिया में भी टुवर्ड्स द ईस्टर्न साइड मिलेंगे। एंड दिस इज़ इम्पॉर्टेंट क्योंकि यूपीएससी ने हमसे पूछा था, बाद में देखेंगे क्या पूछा था, पहले फर्स्ट पॉइंट भी कवर कर लेते हैं। अभी हम इसको पढ़ क्यों रहे हैं, because इनका पॉपुलेशन इंक्रीज़ हुआ है ओडिशा के भीतरकनिका नेशनल पार्क में, that is it. तो भीतरकनिका नेशनल पार्क किधर है, ओडिशा में, और इधर इनका पॉपुलेशन इंक्रीज़ हुआ है। This is the context. All right, हमसे बड़ा सिंपल सा चीज़ पूछा गया था 2017 में कि इन सारे ऑप्शंस में से कौन सा ऑप्शन सही है जिधर घड़ियाल उनके नेचुरल हैबिटेट में मिलते हैं। तो भीतरकनिका मैंग्रोव्स में तो घड़ियाल नहीं मिलते जैसा हमने देखा है, उधर मिलेंगे सॉल्ट वाटर क्रोकोडाइल। बिकॉज एक पॉइंट जो हमने इधर मिस कर दिया वो यही है कि क्रोकोडाइल स्पीसीज जो इंडिया में है वो है सॉल्ट वाटर, मगर प्लस घड़ियाल। तो इधर हम भीतरकनिका के बारे में जब बात करेंगे तो घड़ियाल का नाम नहीं आएगा, सॉल्ट वाटर क्रोकोडाइल का आएगा। और जब हमने पार्ट 1 कवर किया था तो एक्सटेंसिवली हमने घड़ियाल के बारे में पढ़ा था और उधर ये भी हाईलाइटेड पोर्शन में था कि घड़ियाल जो हैं वो चंबल में पाए जाते हैं, चंबल सेंचुरी में जो कि है मध्य प्रदेश में। तो अभी ऐसा करके हम कुछ तो एलिमिनेट कर ही पाएंगे कि चलो फर्स्ट ऑप्शन निकल गया और फिर बचे बी सी डी। और ईदर वे हमने घड़ियाल के बारे में पढ़ा है तो हमको पता है Chambal is the right answer, लेकिन घड़ियाल के बारे में नहीं भी पढ़ा होता तो एटलीस्ट ऑप्शन 1 हम एलिमिनेट कर पा रहे हैं, लेकिन still we are not being able to get the right answer, but then this is how it is. Not every time we'll be able to get the right answer, we just have to apply some sort of knowledge here, so that is it. तो इधर इसका आंसर हो गया भीतरकनिका नहीं, चंबल, बिकॉज हमने पढ़ा है, so that is it. All right, ये थोड़ी सी चीज़ें डिफ़िकल्ट हैं और इधर कुछ ज़्यादा समझाने वाला है भी नहीं, बट This is how it is. So we have studied, we have covered salt water crocodile, that is it. दूसरा जो हमको कवर करना है वो है स्टैपी ईगल। ऑल राइट, तो ये एक ईगल है, इसको हम अकीला नेपालेंसिस भी बोलेंगे। I not I am thinking कि यूपीएससी इतना मुश्किल नाम हमें बताएगा देगा, लेकिन स्टेपी ईगल भी हम अगर याद रख पाते हैं तो that would suffice. IUCN status इसका है इंडेंजर्ड, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। क्यों पढ़ रहे हैं हम इसको? क्योंकि ये एक माइग्रेटरी ईगल है। ईगल तो हमारे इंडिया में भी मिलती हैं, लेकिन ये स्टेपी ईगल है और स्टेपी हमको पता है किधर में है स्टेपीज एरिया, सेंट्रल एशिया में लार्जली, राइट। तो ऐसा कुछ लिंकेज नहीं है इसका, बट हमको कुछ तो लिंक इस्टेब्लिश करना ही पड़ेगा याद करने के लिए। This is the reason why I have brought in the Central Asian region here. All right, तो ऐसे ही कजाकिस्तान के फ्लैग में ये स्टेपी ईगल का फ़ोटो है और ये नेशनल बर्ड है इजिप्ट का। ऑल राइट, थ्रेट्स क्या हैं? हैबिटेट लॉस है, ये मर जाते हैं क्योंकि डिक्लोफिनेक है और इलेक्ट्रोक्यूशन हो जाता है। अभी सिर्फ इन्हीं को खतरा नहीं है डाइक्लोफिनेक से, सभी तरह के ईगल को है, वल्चर्स को है, जो भी डीकम्पोज करेंगे ऐसी बॉडीज़ को जिनको डिक्लोफिनेक एडमिनिस्टर किया गया है, जो लार्जली किया जाता है एनिमल्स को as a pain reliever, as a anaesthesia. तो लेकिन अभी तो ये बैन है डिक्लोफिनेक, लेकिन फिर भी बिकॉज फार्मर्स जो हैं ये चीप है और इजीली अवेलेबल रहता है, तो इसीलिए यूज़ किया जाता है फार्मर्स के द्वारा। तो इसीलिए जब भी डिक्लोफिनेक का बॉडी जिसका भी डेथ हुआ है तो फिर ये वल्चर इनको खाएंगे, डिकम्पोज करेंगे बॉडी को। This is how they die. All right, migratory eagle है, किधर मिला है? विजयवाड़ा में। विजयवाड़ा किधर है? आंध्र प्रदेश में। और मिला किस टाइम पे है? एशियन बर्ड सेंसस के टाइम। दैट इज़ इट। अभी अभी हमको सिर्फ स्टेपी ईगल के बारे में ही बात करना है। इनका हैबिटेट किधर है? स्टेपी वर्ड है तो Central Asia region broadly, so that is Russia, Kazakhstan, Mongolia, that is it. They are also the second largest migratory eagle species to India. Nothing important here, बस यही चीज़ें हैं। पढ़ लिया हमने स्टेपी ईगल के बारे में, इसका फोटो ये है, आईयूसीएन में इंडेंजर्ड है एंड दैट इज इट। अभी हम बात करेंगे इंडियन स्किमर के बारे में। ऑल राइट, इसको हम क्या बोलते हैं? राइकम्स एल्बिकॉलिस। यूपीएससी इतना मुश्किल चीज़ तो नहीं पूछेगा, लेकिन इंडियन स्किमर हम याद रख सकते हैं। आईयूसीएन स्टेटस है वल्नरेबल। ऑल राइट, हम इसको पढ़ क्यों रहे हैं?
Because जो एनुअल बर्ड सेंसस चल रहा है, शुरू तो हुआ वो कोरियंगा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में, जो कि है आंध्र प्रदेश में। So this too can be asked, Coringa wildlife sanctuary किधर है? आंध्र प्रदेश में है और ये गोदावरी मैंग्रोव के सराउंड करती है। इधर ये वाले इंडियन स्किमर को पाया गया। वाटर बर्ड स्पीसीज है, ऑल राइट। और किधर मिलता है? ऐसा नहीं है कि सिर्फ कोरियंगा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में मिलेगा, और भी जगह मिलेगा, जैसा कि Chambal river in central India, that's it. और फिर ओडिशा में, आंध्र प्रदेश में मिलेगा। और कोरियंगा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी की अगर हम बात करें तो इधर और भी बहुत ज़्यादा जानवर मिलते हैं, जैसा कि fishing cat, otter, jackal, sea turtle, sea gull, pelican, stork, heron, snipes, flamingos और, और भी बहुत ज़्यादा animals, birds, that's it. Godavari mangroves at the Coringa Wildlife Sanctuary are touted to be the second largest mangroves in India. तो इंडिया में किधर सबसे ज़्यादा मैंग्रोव्स मिलते हैं? सुंदरबन में। और दूसरे नंबर पे मिलेंगे कोरियंगा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में, उधर हम, हमको गोदावरी मैंग्रोव्स मिलते हैं, दैट्स इट। और iucn में इनका स्टेटस वल्नरेबल है। अगेन इसको बस हमको याद ही करना है, ये इतना भी इंपॉर्टेंट नहीं है। I am not thinking that UPSC will be asking us on to this, but still we have covered it, that's it. अभी हम चलते हैं इरावादी डॉल्फिन के बारे में। Now this is extremely important. पहला चीज़ तो हम ऑलरेडी इसको कवर कर चुके हैं, लेकिन because it's really really important, so let's just cover it again. Dolphin census हुआ चिल्का लेक में और उधर एक सौ वन फोर्टी सिक्स इरावादी डॉल्फिन को पाया गया। ऑलराइट, तो पहला चीज़ तो ये क्लियर हो गया कि बेशक इनका नाम इरावादी डॉल्फिन है। Irrawaddy is a river that passes through Myanmar. Myanmar is a nation of course, a south eastern nation, लेकिन ये हमारे इंडिया में भी मिलती है, and that too right there in the Chilka lake, that is in the Odisha. This point has got clear. Alright, उसके बाद कैसे इनको स्पॉट किया गया, क्योंकि ये तो पानी में रहेंगी, तो हाइड्रोफोन मॉनिटरिंग टेक्निक का यूज़ किया गया। Hydro means water, phone means a phone, a microphone. और ये माइक्रोफोन क्या करेगा, जितना भी अंडर वाटर साउंड है उनको रिकॉर्ड कर पाएगा। सो दैट्स इट। अभी ये और किधर मिलती है? साउथ के कॉस्ट, कोस्टल एरियाज़ में, फिर साउथ ईस्ट एशिया में मिलेगी, और उधर भी स्पेसिफिकली लार्जली तीन नदियों में, इरावादी जो कि म्यांमार में है, महाकाम जो इंडोनेशिया में है, और मेकोंग जो कि किधर है, सिर्फ एक नेशन में नहीं है, it passes through China, Laos, Thailand, Myanmar, Cambodia, and that's it. So it passes through several Southeast Asian nations. This is actually important because we were asked on to Mekong Ganga Cooperation Project. So China is not part of the Mekong Ganga Partnership Project because Not there is there is not any reason involved here, it's just not a part of it, despite Mekong being a river that passes through China. So Mekong, although it passes through China, but when it comes to Mekong Ganga cooperation, then China is not part of it, and there was just a deviation. We're not supposed to deviate right now, we're talking about Irrawaddy dolphin. All right, तो मेकोंग किधर है? तो सिर्फ एक कंट्री में नहीं है, म्यांमार में है, चाइना में पास करती है, it's trans boundary river. Indonesia, not Indonesia, it's the China, Thailand, Laos, Cambodia, Myanmar and that's it. एक दो कंट्री और भी हो सकता है, I am forgetting it now. और गैंजेस में, दैट्स इट। तो ये चीज़ तो this is really really important कि इनका हैबिटेट किधर है। उसके बाद बांग्लादेश में भी 6000 इरावदी डॉल्फिन्स को रिपोर्ट किया गया। और अगर हम लेगून की बात करें तो चिल्का हमको पता है एक लेगून है, तो उधर इनका सबसे ज़्यादा नंबर है। उसके बाद सुंदरबंस में भी इनको पाया गया। थ्रेट क्या है इनको? एक तो फ्रैगमेंटेड डिस्ट्रीब्यूशन है, ऐसा जिधर भी ये रहती हैं तो पानी को ब्लॉक करके इनका हैबिटेट को फ्रैगमेंट कर दिया जाता है, तो that is not good for them. फिर नेट में आ जाती हैं अगर फिशिंग करने के लिए जाएं, कुछ डेवलपमेंटल प्रोजेक्ट्स बनाना है तो इनका हैबिटेट लॉस होगा, not just of Irrawaddy dolphin but it is true for all sort of species. That's it. Deforestation में रहें होगा तब भी इनका हैबिटेट लॉस है। फिर टूरिज़्म के लिए भी इनको थ्रेट है, और फिर माइनिंग जब करते हैं तब भी इनका थ्रेट हो जाता है इनका हैबिटेट का, और फिर बीमारी भी हो सकती है इनको। IUCN में ये इंडेंजर्ड है और वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 में शेड्यूल 1 में है। That's it. So this is really really important, please go through it once again because question can be asked on to it. तो इरावदी डॉल्फिन किधर मिलती है सब हमने पढ़ लिया, तो बस रिवाइज ही करिएगा आप इसको please. IUCN is status is endangered, this is really important. और इधर कुछ समझने वाला खास है नहीं, it's just to mug up. Schedule 1 में है wild life protection act 1972, that's it. All right, तो 1, 2, 3 और 4 स्पीसीज हमने आज कवर किए हैं। दिस इज़ इट, बिकॉज इतना ज़्यादा एक ही बार में अगर कवर कर लेंगे तो फिर चीज़ें याद नहीं रहेंगी, और this is slightly difficult to memorise also. और दूसरा चीज़, आप TELEGRAM CHANNEL ज्वाइन कर सकते हैं to download this very PDF। और जो एक चीज़ मुझे स्टार्टिंग में बताना था वो ये कि अगर आपको इनमें से कुछ भी चाहिए, जैसा कि iucn red list status, अभी शंकर जो है उसका नया वर्जन आया नहीं है, some of you might have bought the new one, लेकिन स्टिल इतना करंट अफेयर अपडेटेड नहीं हो पाता है किसी भी टेक्स्ट बुक में। तो iucn red list में क्या अपडेशन है वो सब आप जान सकते हो इस वाले चैनल को ज्वाइन करके, इधर से PDF डाउनलोड करके। फिर जो भी रिवर्स इन न्यूज़ रही हैं वो भी अब सब रिवर्स हम नहीं याद कर सकते, लेकिन जो न्यूज़ में है उनको तो कवर करना है। और this is something that these people have done for you, you just need to download it and read it on your own, that's it.
फिर जितना भी नेशनल पार्क और वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज न्यूज़ में रही हैं वो अभी इतने ज़्यादा नेशनल पार्क्स और वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज हैं, सब नहीं कवर कर सकते, तो किधर ज़्यादा एम्फेसिस देना है, किसको बार बार रिवाइज करना है, that is something that we can get to know of through the current affairs portion, and this is something that we have already gotten from here. International initiatives और इंडेक्सेस जितने भी रहे हैं वो भी आप इस चैनल को ज्वाइन करके डाउनलोड कर सकते हो। और मैपिंग और प्लेसेस इन न्यूज़ चल रहा है और वो चलता ही रहेगा because it's an ongoing thing. जो भी कोई कुछ नया चीज़ आएगा तो we just have to keep our self updated with that, that's it. बाकी तो बस यही है, species in news जनवरी का रहता है और फिर एग्जाम में अभी टाइम है, so don't worry, will definitely be covering it on time, that's it. चार स्पीसीज हो गए हैं, बाकी हम कल कवर करेंगे। Thank you so much for watching and good bye.